अरे ओ बेटा जी अरे ओ बाबू जी किस्मत की हवा कभी नरम कभी गरम वैसे ही किस्मत की हवा की तरह हम बनाने जा रहे हैं एक रेसिपी टाटस कभी नरम कभी गरम धोखला शुरू करेंगे इंट्रों के बाद इंट्रों से पहले आप सब्सक्राइब कर लिजी और बेल सेंटर में आती रहे और हमारे सोचल मीडिया हैंडिल्स के यूजर नेम यहां लिंक इन डिस्क्रिप्शिन बॉक्स प्लीज फॉलो उस पर मोर एक्साइटिंग रेसिपीज मालको कहानी यह है कि हमने बेसन ले लिया है बावल में इसमें जाएगा जिंजर और ग्रीन चिली का पेस्ट यह लगबक चार के करीब ग्रीन चिली हैं और एक इंच के करीब जिंजर तो उसको हमने पेस्ट में पीस लिया है और इसका लगबग एक छोटा चमबच अगर आपको जिंजर कर नोट थोड़ा ज्यादा पसना आप ज्यादा डाल सकते हैं इसमें जाएगी हींग हींग के बाद लेमन जूस थोड़ी सी हल्दी अब जाएगी दही अब सॉल्ट सॉल्ट डालने के बार पानी डालेंगे और बैटर बनाएंगे पानी ग्राजूली डालना है ताकि ज़्यादा पतला ना होगे और लंब्स भी न पड़ें तो जी बैटर आपको चाहिए यह फ्री फ्लोविंग लंफ्री रिबन टाइप कंसिस्टेंसी का अब इसमें डालेंगे इनो फ्रूट सॉल डालने के बाद अपनी स्पीड बढ़ानी है जल्दी जल्दी करेंगे मिक्स केक टिन में डालेंगे और उसके बाद स्टीम कर लेंगे अब जब तक हमारा ढोकला स्टीम हो रहा है तब तक हम धनिया काट लेते हैं अरे ओ बेटा जी अरे ओ ओ बाप मेरे न यार ये गाना नाव जुबान पर चाड़ी गया है तब इतना बड़िया गाना और जिंदी का इतना बड़िया फलसफा सिखा भी देता है अब पैन के नीचे आग तड़के की त्यारी करते हैं पैन में ओइल तेल डालने के बाद जब तक तेल गरम हो रहा है तब तक निम्न लिखित चीजे निम्न लिखित समगरी इकटी कर ले अब वो क्या है हींग राई हरी मिर्च कड़ी पत्ता और धनिया थोड़ी सी चीनी बट जो टेंपरिंग में जाने हैं वो है हींग, राई, हरी मिर्च और कड़ी पत्ता ये तो बहुत जरूरी ही ये पहले इकटे कर लें तेल गरम होते ही हींग, राई, हरी मिर्च, और करी पत्ता अब थोड़ी से चीनी, अब थोड़ा सा पानी अब तड़के को एक बॉयल आते ही तड़का हमारा डन है अब अपना धोकला चेक कर लेते हैं एक बड़ी, तुथ पे कले लिजिए, प्रिक करके देखेंगे, धोकला डन है के नहीं अब इसको निकाल लेते हैं और टेंपरिंग डालेंगे, अब धनिया डाल देते हैं तो यह धोकला हमारा डन है, टेंपरिंग डाल दिया है, अब इसको रखेंगे फ्रिज में और ठंडा होने के बाद फिर प्लेटिंग करेंगे, मिलते हैं प्लेटिंग के बाद तो यह थंडा हो चुका है, और इसने सारी टेंपरिंग सोक इन कर लिए हैं, अब इसकी करता हैं प्लेटिंग मिलते हैं प्लेटिंग के बाद अब ये beauty की recipe आपके पास है आपने क्या करना है आपने recipe करनी है try photo facebook page पे वीडियो को like, comment and share thank you, सत्रियकाल, happy cooking